हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आपका स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल पर। और इस पर्टिकुलर वीडियो में आज हम UPSSSC exam और वीडियो एग्ज़ाम के लिए हिंदी का मॉक टेस्ट नंबर फोर को अटेम्प्ट करेंगे। और इस टेस्ट में टोटल 40 क्वेश्चन हैं जो कि आपके आने वाले एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। और इससे पहले मॉक टेस्ट नंबर वन, टू और थ्री चैनल पे अपलोड है और उनकी एक प्लेलिस्ट भी बनी है, आप उनको भी देख सकते हैं, उसमें भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और शुरुआत करने से पहले अगर अभी तक आपने स्टडी पॉइंट यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सपोर्ट करने के लिए उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हिंदी का मॉक टेस्ट नंबर फोर। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि टोटल फोर्टी क्वेश्चन है इस वीडियो में और इससे लास्ट में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, जिन शब्दों के अंत में छोटा आ आता है उन्हें क्या कहते हैं? पाँच सेकंड है आपके पास, आपको आंसर को अटेम्प्ट करना है। तो उन्हें हम कहते हैं अकारांत। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, वर्णमाला किसे कहते हैं? चार ऑप्शन दिया आपके सामने, पाँच सेकंड है आपके पास। तो इसे हम कहते हैं व्यवस्थित वर्ण समूह को हम लोग क्या बोलते हैं? वर्णमाला। तो ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, इनमें से ओ का उच्चारण स्थल कौन सा है? इसका सही आंसर होगा कंठ ओष्ठ। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, समादर व संरक्षण में कौन सा उपसर्ग है? चार ऑप्शन दिया है, सम, प्रति, वी या उ। आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, पाँच सेकंड है आपके पास। और इसका सही आंसर होगा सम, हलंत के साथ। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न दिया है, मनः प्लस रमा में संधि करने पर जो शब्द बनेगा उसका संबंध किस संधि से होगा? आपको बताना है कि कौन सी संधि से होगा उसमें। और इसका सही आंसर होगा विसर्ग संधि। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, आ, ये तो सेम प्रश्न है। अगला प्रश्न है, मृत्यु धन उपरांत में संधि करने पर एक शब्द निर्मित होता है, आपको बताना है वो शब्द कौन सा है। चार ऑप्शन दिए आपके पास और इसका सही आंसर होगा मृत्यु परांत। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बड़ा उ की मात्रा है। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, परमानंद में कौन सा समास है? चार ऑप्शन है आपके पास, पाँच सेकंड है आपके पास, क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है।
और इसका सही आंसर होगा कर्मधाराय समास। परमानंद में कर्मधाराय समास है, ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा शब्द द्विगु समास है? द्विगु समास क्या होता है पहले आप जान जाइए। द्विगु समास वो होता है जिसमें पहला पद संख्या होता है और दूसरा पद होता है संज्ञा। तो इसको आप ट्रिक से पहचान सकते हैं जिसमें पहला आपका पद जो है संख्या हो। तो चार ऑप्शन दिया है, आपको बताना है कि इसमें द्विगु समास कौन सा है। इसका सही आंसर होगा चतुर्भुज, ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। देखिए क्योंकि इसमें पहला पद चतुर मतलब चार, भुज मतलब भुजाएं, तो चतुर यहाँ पे चार संख्यावाचक पद है, तो हमारा सही आंसर हो जाता है ऑप्शन डी, जो कि एक द्विगु समास है। अगला प्रश्न है, वह हंस रही है, इस वाक्य में सहायक क्रिया की पहचान करना है आपको। देखिए जो हिंदी टेस्ट है उसमें मैंने हर एक टॉपिक को इंक्लूड किया है, तो इससे आपकी तैयारी और रिवीजन भी होता रहेगा साथ साथ। तो वह हंस रही है, इस वाक्य में सहायक क्रिया की पहचान करना है। पाँच सेकंड है आपके पास। तो इसमें सहायक क्रिया है रही है, ऑप्शन सी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से एक शब्द घन का अनेकार्थी शब्द नहीं है। तो चार ऑप्शन दिया है, आपको क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। तो पहले हम लोग ये देख लेते हैं कि घन के एकार्थी कौन है, जिसके अर्थ है एक। तो इसका बादल, घना और हथौड़ा इसके अनेकार्थी शब्द होंगे, और जो अनेकार्थी शब्द नहीं है घन का वो है घनिष्ठ। तो ऑप्शन सी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है आपके सामने, वस्त्र, आकाश, मेघ, बादल किस शब्द के अनेकार्थी हैं? चार ऑप्शन दिया है, अंबर, सारंग, गो या इनमें से कोई नहीं। पाँच सेकंड है आपके पास और इसका सही आंसर होगा ये सब अनेकार्थी हैं अंबर के। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर। साथ में आपको याद कर लेना है, अंबर के अनेकार्थी होते हैं वस्त्र, आकाश, मेघ और बादल। प्रश्न है, स्वजाति का विलोम क्या होगा? पाँच सेकंड है आपके पास। स्वजाति का विलोम होता है विजाति। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। उन्मूलन का विलोम क्या होगा? चार ऑप्शन दिया है आपके पास, अमूलन, निमीलन, समूलन और रोपण। पाँच सेकंड है आपके पास। और उन्मूलन का विलोम होता है रोपण। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, अमित शब्द का विलोम बताना है आपको। पाँच सेकंड है आपके पास। और अमित शब्द का विलोम होगा परिमित। सी है हमारा सही आंसर।
श्री गणेश शब्द का विलोम बताना है आपको। क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि 40 प्रश्न में से कितने आंसर आपके सही हुए हैं। और श्री गणेश शब्द का विलोम होगा इति Shri. Option B is our correct answer. धनी शब्द का विलोम क्या होगा? आसान प्रश्न है ये। और इसका सही आंसर होगा निर्धन। डी है हमारा सही आंसर। प्रश्न है, चांदनी का पर्यायवाची शब्द नहीं है। ध्यान दीजिएगा, पूछा है नहीं है तो आपको बताना है। तो चांदनी का पर्यायवाची जो नहीं है वो होगा मयंक, ठीक है। और इससे पहले इसके साथ साथ आपको ये भी याद कर लेना है कि चांदनी का पर्यायवाची कौन कौन होता है। तो ये होता है चंद्रातप, कौमुदी और ज्योत्सना। फिलहाल डी हमारा सही आंसर है क्योंकि मयंक चांदनी का पर्यायवाची नहीं होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द सरस्वती का पर्यायवाची नहीं है? फिर से पूछा है नहीं है, तो आपको ध्यान से क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। तो जो सरस्वती शब्द का पर्यायवाची नहीं है वो है पाद्या। और इसके साथ साथ आपको याद कर लेना है कि सरस्वती का पर्यायवाची क्या क्या होता है। ये होता है वीणापाणी, महाश्वेता और भारती। फिलहाल ऑप्शन सी हमारा है सही आंसर क्योंकि पाद्या सरस्वती का पर्यायवाची नहीं होता है। प्रश्न है, जनार्दन किसका पर्यायवाची है? चार ऑप्शन दिया है, राम, कृष्ण, विष्णु या ब्रह्मा। तो जनार्दन पर्यायवाची होता है विष्णु का, तो सी हमारा है सही आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समुद्र का पर्यायवाची नहीं है? नहीं है पूछा है, ध्यान दीजिएगा, पाँच सेकंड है आपके पास, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। तो इसका सही आंसर होगा जलद। जलद समुद्र का पर्यायवाची नहीं होता है, ये बादल का पर्यायवाची होता है, तो बी हमारा सही आंसर हो जाता है। सही से आपको साथ साथ आपको ये भी याद कर लेना है कि समुद्र का पर्यायवाची क्या क्या होता है, तो ये होता है जलधि, पयोधि और वारिधि, ठीक है। प्रश्न निम्नलिखित में से शिव का पर्यायवाची शब्द आपको बताना है। चार ऑप्शन दिया है, शिवालय, रुद्र, हरि और रुद्राक्ष। तो शिव का पर्यायवाची होता है रुद्र, ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। प्रश्न है, जूतम पैजार मुहावरे का आपको अर्थ बताना है। पाँच सेकंड है आपके पास और इसका सही आंसर होगा लड़ाई झगड़ा होना, ठीक है, ऑप्शन ए होगा हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, सब्ज बाग दिखाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? और इसका सही आंसर होगा प्रलोभन देना। C is our correct answer. सब्ज बाग दिखाना मतलब प्रलोभन देना। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द तद्भव नहीं है? ध्यान दीजिएगा, तद्भव नहीं है ये पूछा है, तो जो तद्भव नहीं है वो है साया। ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। और आप देख लीजिए कि द्वार, गिरिस्ती और पाँव ये सब क्या होते हैं? तद्भव।
अगला प्रश्न है, गृद्ध शब्द का तद्भव रूप आपको बताना है। चार ऑप्शन दिए आपके सामने, गीदना, गृद्ध, गीधी या गीद। तो गृद्ध का तद्भव होगा गीध। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य आपको चुनना है। पाँच सेकंड है, आप ध्यान से देखिएगा क्वेश्चन को। और इसका शुद्ध वाक्य होगा श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं। तो ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। पहला है श्री कृष्ण के अनेकों नाम है। देखिए अनेक अपने आप में ही बहुवचन है तो इसमें अनेकों करने की ज़रूरत नहीं है, तो ए हमारा गलत हो जाता है। श्री कृष्ण का अनेक है तो ये भी का नहीं लगेगा, के होगा, ये भी सी भी गलत है। और श्री कृष्ण को अनेक नाम है तो को भी नहीं होगा, ये भी गलत है, तो हमारा सही बच जाता है श्री कृष्ण के अनेक नाम हैं, बी है हमारा सही ऑप्शन। प्रश्न है, शुद्ध वाक्य आपको चुनना है। पहला दिया है वेदों के छह अंग माने जाते हैं। दूसरा दिया है वेदों में छह अंग माने जाते हैं, गलत है, बी गलत है। वेदों से छह अंग माने जाते हैं, ये भी गलत है। वेदों पर छह अंग माने जाते हैं, ये भी गलत है। तो हमारा सही क्या हो जाता है, वेदों के छह अंग माने जाते हैं, ए है हमारा उत्तर सही। प्रश्न है, तुलसीकृत कवितावली, विनय पत्रिका व गीतावली की भाषा क्या है? पाँच सेकंड है आपके पास। और इसका सही आंसर होगा इनकी भाषा है ब्रज। देखिए ऑप्शन बी तो हमारा सही हो जाता है, बट साथ साथ आपको ये भी याद कर लेना है कि तुलसीकृत की, तुलसीकृत मतलब तुलसी द्वारा रचित क्या क्या है, ये है कवितावली, विनय पत्रिका और गीतावली। फिलहाल ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर, इनकी भाषा है ब्रज। प्रश्न है, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बागपत किस बोली क्षेत्र में आता है? चार ऑप्शन है, ब्रज, खड़ी बोली, कन्नौजी या बघेली। और इसका सही आंसर होगा खड़ी बोली। ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। ध्यान से याद करिएगा, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर, बागपत, खड़ी बोली। प्रश्न है, मथुरा व आगरा किस बोली क्षेत्र में आता है? पाँच सेकंड है, आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिए। और इसका सही आंसर होगा ब्रज। ऑप्शन ए है हमारा सही उत्तर। क्वेश्चन है, व्याकरण के ज्ञाता के लिए एक शब्द क्या होगा? पाँच सेकंड है आपके पास। और इसका सही आंसर होगा वैयाकरण। ठीक है, ऑप्शन सी है हमारा सही उत्तर, व्याकरण के ज्ञाता वैयाकरण। प्रश्न है, नियम विरुद्ध असामाजिक कार्य करने वाली की सूची के लिए एक शब्द क्या होगा? और इसका सही आंसर होगा काली सूची। ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। प्रश्न है, रस से संबंधित है, रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? तो इसका सही आंसर होगा क्रोध रस। ऑप्शन ए है हमारा सही आंसर।
विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? चार ऑप्शन दिया है, हास्य रस, शांत रस, अद्भुत रस और विभीत्स रस। तो ये होता है अद्भुत रस। विस्मय का स्थायी भाव होता है अद्भुत रस में। ऑप्शन सी है हमारा सही आंसर। विभीत्स होता है घृणा में, तो ये नहीं होगा हमारा, डी नहीं होगा। अद्भुत में होता है विस्मय स्थायी भाव, तो ऑप्शन सी है हमारा सही आंसर। प्रश्न है, रूपक अलंकार यहाँ होता है, कहाँ पर होता है? पाँच सेकंड है आपके पास। इसका सही आंसर होगा उपमेय उपमान के अभेद में, ठीक है, बी हमारा है सही आंसर। उपमेय और उपमान के अभेद में रूपक अलंकार होता है। इससे संबंधित एक प्रश्न हम लोग कर लेते हैं। प्रश्न है, चरण कमल बंदो हरिराई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? देयर इज फोर ऑप्शन, उपमा, रूपक, श्लेष और अतिशयोक्ति। और इसका सही आंसर होगा रूपक अलंकार। ऑप्शन बी है हमारा सही उत्तर। प्रश्न है, दोहे और रोले को क्रम से मिलाने पर कौन सा छंद बनता है? पाँच सेकंड है आपके पास, क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। और इसका सही आंसर होगा कुंडलियाँ। ऑप्शन बी है हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न है, जिस छंद के पहले तथा तीसरे चरणों में तेरह तेरह और दूसरे और चौथे चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, वह कौन सा छंद कहलाता है? चार ऑप्शन है, रोला, चौपाई, कुंडलियाँ या दोहा। और इसका सही आंसर होगा दोहा। ऑप्शन डी है हमारा सही आंसर। याद रखिएगा, पहले और तीसरे में चरणों में तेरह तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरणों में ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, ये कहलाता है दोहा। प्रश्न है, जयशंकर प्रसाद का कौन सा उपन्यास इनमें है? चार ऑप्शन दिया है, चार ऑप्शन दिया है और आपको इसका आंसर बताना है। तो ये है तितली, ऑप्शन सी है हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। अगला प्रश्न है, गुनाहों का देवता उपन्यास का लेखक कौन है? चार ऑप्शन है, कमलेश्वर, धर्मवीर भारती, अमृत राय और मनोहर श्याम जोशी। और इसका सही आंसर होगा गुनाहों का देवता उपन्यास के लेखक है धर्मवीर भारती। ऑप्शन बी है हमारा करेक्ट आंसर। तो ये 40 क्वेश्चन हो गए हैं और आगे का जो क्वेश्चन है इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हिंदी का। प्रश्न है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? चार ऑप्शन है, पद्मावत, रामचरितमानस, पृथ्वीराज रासो या इनमें से कोई नहीं। कमेंट करके आपको बताना है कि इसका सही आंसर क्या होगा और आपको कमेंट करके ये भी बताना है कि आपके 40 में से कितने प्रश्न सही हुए हैं। और इससे पहले के जो टेस्ट चैनल पे अपलोड हैं आप उनको भी देखिएगा, आपका रिवीजन होता जाएगा साथ साथ में। Thank you so much for watching. Video को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching. Thank you.